आज के इस वीडियो में आप सभी को क्लास टेंथ में जितने ही बच्चे हैं उन सभी बच्चों के लिए वीडियो रहने वाली है और इस वीडियो में आप सभी को मैथमेटिक्स का Syllabus बताने जा रहा हूँ क्लास टेंथ का। और ये Syllabus आपका सेशन 2022 से 2023 के बच्चों के लिए रहेगा। चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं आपको टॉपिक वाइज बता दूंगा कि आपकी कौन कौन सी एक्सरसाइज आ रही है, कौन कौन सी नहीं आ रही, और हर चैप्टर के जो आपके जितने भी टॉपिक डिलीटेड हैं वो भी मैं आपको इसमें बताऊंगा। और इसमें मैं आपको बता दूं जो आपका चैप्टर नंबर इलेवन है कंस्ट्रक्शन, ये आपका फुल डिलीट हो गया है, तो फिर इसको आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। चैप्टर नंबर वन से स्टार्ट करते हैं। चैप्टर नंबर वन है आपका रियल नंबर, और इसमें जो आपकी एक्सरसाइज आ रही है वो है आपकी वन पॉइंट टू और वन पॉइंट थ्री, और इसमें जो आपकी एक्सरसाइज डिलीटेड है वो है आपकी वन पॉइंट वन और वन पॉइंट फोर, ये आपकी एक्सरसाइज डिलीटेड है। ऐसी आपके चैप्टर नंबर टू है। चैप्टर नंबर टू है आपका पॉलिनोमियल, पॉलिनोमियल आपका चैप्टर नंबर टू है, और यहाँ पर ये जो आपकी एक्सरसाइज है टू पॉइंट वन, टू पॉइंट टू और टू पॉइंट फोर ये आपकी आ रही है, और डिलीटेड है आपकी एक्सरसाइज टू पॉइंट थ्री और टू पॉइंट फोर, ये आपकी एक्सरसाइज डिलीटेड है। और चैप्टर नंबर थ्री है आपका अगला chapter, pair of linear equations in two variable, chapter number three है ये आपका pair of linear equations in two variables. और इसमें जो आपकी एक्सरसाइज आ रही है वो सारी की सारी आ रही हैं, पर इसमें आपका एक टॉपिक डिलीटेड है क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड। ये आपका एक मेथड होता है जिससे आप इन क्वेश्चंस की वैल्यू फाइंड आउट करते हो। इसमें आपके टोटल तीन मेथड होते हैं, एक होता है आपका एलिमिनेशन, एक होता है आपका सब्सटीट्यूशन और एक होता है आपका क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड। तो फिर इसमें से आपका डिलीटेड क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड है, तो फिर ये आपको नहीं करना। बाकी आपका ये जो एलिमिनेशन और सब्सटीट्यूशन है ये दोनों आपके आ रहे हैं इस बार। चैप्टर नंबर फोर है आपका क्वाड्रेटिक इक्वेशन, क्वाड्रेटिक इक्वेशन है ये आपका, और इसमें आपकी ऑल एक्सरसाइज आ रही हैं, और इसमें जो आपकी डिलीटेड है इसमें आपका कम्प्लीटिंग, कंप्लीटिंग स्क्वायर मेथड ये आपका डिलीटेड टॉपिक है। फिर आपका चैप्टर नंबर फाइव है arithmetic progression. Arithmetic, arithmetic progression में आपका फुल चैप्टर आ रहा है। पिछली बार इसमें से लास्ट वाली एक्सरसाइज डिलीटेड थी, उसके कुछ क्वेश्चंस डिलीटेड थे, पर इस बार आपका फुल चैप्टर आ रहा है। नेक्स्ट है आपका chapter number six triangles. Triangles में आपका six point one, exercise six point one, six point two और सिक्स पॉइंट थ्री आपकी आ रही है, और जो आपकी डिलीटेड एक्सरसाइज है वो है आपकी सिक्स पॉइंट फोर, सिक्स पॉइंट फाइव और सिक्स पॉइंट सिक्स। और नेक्स्ट चैप्टर है आपका चैप्टर नंबर सेवन।
चैप्टर नंबर सेवन है आपका कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री। इसमें जो आपकी एक्सरसाइज आएगी वो आएगी seven point one, seven point two और सेवन पॉइंट फोर। और मैं आपको बता दूं, ये जो आपको पीडीएफ दिख रही है, इस पीडीएफ को आप डाउनलोड कर सकते हैं हमारे telegram channel पे, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ पर ज्वाइन होकर इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं, वहाँ पर मैं इसको शेयर कर दूंगा। फिर इसमें डिलीटेड टॉपिक देख लेते हैं जो आपका चैप्टर नंबर सेवन था, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री। इसमें जो आपकी एक्सरसाइज डिलीटेड है वो है सेवन पॉइंट थ्री और सेवन पॉइंट फोर, और जो आपकी सेवन पॉइंट फोर एक्सरसाइज है इसमें से आपके question number two, question number six और क्वेश्चन नंबर सेवन डिलीटेड है। नेक्स्ट चैप्टर आता है आपका chapter number eight, introduction to trigonometry. इसमें आपकी जो एक्सरसाइज आ रही है वो है आपकी eight point one, eight point two और एट पॉइंट फोर, और इसमें जो आपकी डिलीटेड एक्सरसाइज है वो है एट पॉइंट थ्री। और इसमें आपका नेक्स्ट चैप्टर आता है chapter number nine, some application of trigonometry. इसमें जो आपकी एक्सरसाइज आ रही है इसमें आपकी सारी की सारी एक्सरसाइज आ रही है, ऑल एक्सरसाइज आ रही है आपकी इसमें। और फिर आपका आता है chapter number ten. Chapter number ten है आपका सर्कल्स। सर्कल्स में आपके फुल चैप्टर आ रहे हैं सारे के सारे, इसमें आपके फुल चैप्टर्स आ रहे हैं। चैप्टर नंबर इलेवन है आप सभी का कंस्ट्रक्शन। अभी जैसा कि मैंने आपको बताया कंस्ट्रक्शन में आपके ये जो पूरी की पूरी चैप्टर है ये सारे के सारे डिलीटेड है। यहाँ पर ये गलत प्रिंट हो गया, यहाँ पर ये फुल डिलीटेड, डिलीटेड आएगा, फुल डिलीटेड, ये आपका पूरा का पूरा चैप्टर डिलीटेड है, ठीक है। तो फिर यहाँ पर आप करेक्शन कर लेना, ये फुल चैप्टर नहीं आ रहा आपका, ये फुल डिलीटेड चैप्टर है। चैप्टर नंबर ट्वेल्व है आप सही का एरियाज रिलेटेड टू सर्कल, ये आपका फुल चैप्टर आ रहा है। एरियाज रिलेटेड टू सर्कल, ये आपका पूरा पूरा चैप्टर आ रहा है। चैप्टर नंबर थर्टीन है आप सभी का सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम। इसमें जो आपकी एक्सरसाइज आ रही है वो आ रही है thirteen point one, thirteen point two और thirteen point three. Thirteen point one, thirteen point two और thirteen point three. Deleted exercise है आपकी thirteen point four. Next chapter है आपका स्टैटिस्टिक्स। इसमें जो आपके चैप्टर्स आ रहे हैं, सॉरी इसमें जो आपके एक्सरसाइज आ रहे हैं वो आ रहे हैं fourteen point one, fourteen point two और fourteen point three. Deleted exercise है आपकी fourteen point four. Next chapter, next chapter है आपका प्रोबेबिलिटी। प्रोबेबिलिटी में आपके फुल चैप्टर आ रहे हैं, पूरा पूरा आपका ये वाला चैप्टर आ रहा है। तो फिर ये पीडीएफ फाइल थी जो मैंने आपके लिए बनाई है।
जैसा CBSE ने अपना Syllabus लॉन्च किया उसके अकॉर्डिंग है ये पूरी पूरी पीडीएफ फाइल। ये वाली पीडीएफ फाइल आपको हमारे telegram channel पे मिल जाएगी, आप उसको ज्वाइन कर लेना। बाकी मिलते हैं आपसे इस नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।